Hello friends, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? आशा करते हो आप सब बहुत अच्छे होंगे। और ये है ना मेरी सुबह सुबह का रूटीन है। और बच्चों की एक की छुट्टियाँ हैं और एक स्कूल जा रहा है और भाई हस्बैंड का तो ऑफिस रहता ही है, तो रूटीन में कुछ भी चेंजेस नहीं है। इवन बहुत ज़्यादा बिज़ी हो गई हूँ क्योंकि जब घर में सभी लोग रहते हैं ना तो काम उतना जल्दी हो जाए ये पॉसिबल ही नहीं है। लेकिन हाँ ये है कि मुझे तो अपना काम करना ही है, बीच-बीच में बच्चे हैं, सब लोग परेशान करते हैं, तो वो एक अलग पार्ट है। तो यहाँ है ना बस मैं सुबह एक बार जो है अपनी बेटी के लिए लंच पैक कर देती हूँ, उसमें वो सब्जियाँ नहीं लेकर जाती है, तो उसको छोड़ के जैसे ही आते हैं ना तभी मैं सब्ज़ी बनाती हूँ। तो मैं अभी बना रही थी पनीर की सब्ज़ी और बस अभी प्याज व्याज कट कर ही लिया है क्योंकि सुबह जल्दी उठ जाओ तो आप कोई भी सब्ज़ी ना पॉसिबल है। जैसे कई बार ऐसा लगता है ना कि ये सब्ज़ी सुबह सुबह नहीं कर सकते हैं, वो नहीं कर सकते हैं, तो वो तब होता है जब बच्चे को है ना कुछ सब्जियाँ देनी होती हैं। तो यहाँ जैसे पनीर है तो पनीर को अलग तरीके से बना के मैंने अपनी बेटी को दे दिया, लेकिन ये अब मैं आ, हम लोगों के लिए बनाऊंगी, जैसे हस्बैंड लेकर भी जाएंगे, हम लोग खाएंगे करेंगे, तो उस हिसाब से बनती है। तो यहाँ बस मैं प्याज को एक तरफ कर रही हूँ और एक तरफ मेरी चाय रख जाती है। और सुबह तो मुझे उठना ही होता है पाँच बजे, और क्योंकि बेटी के लिए सारी प्रिपरेशन करके रखना पड़ता है। और मेरा टारगेट रहता है कि मैं ना साढ़े सात बजे तक सब कुछ कंप्लीट, सब्जी तो एटलीस्ट सब कुछ बन ही जाए, और बाकी सब पैकिंग वैकिंग मेरे आठ बज ही जाते हैं। और देन उसके बाद कई बारी मेरा बेटा जाता है तो उसका भी साथ साथ में लग जाती हूँ मैं। तो इस टाइम तक तो मेरे बेटे का जो है टेन ओ क्लॉक तक ही था स्कूल, लेकिन अब थोड़ा सा टाइमिंग चेंज हो गया है। तो यहाँ मैंने मसाला रेडी कर दिया है और एक साइड पे मेरी चाय बन रही है, क्योंकि मेरी चाय थोड़ा सा ना देर में बनती है, बॉयल वॉयल चलती रहती है, तो बस उसको मैं ऐसे ही रख देती हूँ। तो यहाँ बस मेरा मसाला बना है, मटर के साथ में मैं ऐड कर देती हूँ, जैसे कि कच्ची फ्रेश मटर है तो वो मतलब उसको थोड़ा सा टाइम लगता है और पनीर जल्दी बन ही जाता है। तो बस यहाँ पे जैसे ही मटर मेरी हल्की सी बॉयल होती है, मसाला पक जाता है, तो मैं पनीर ऐड कर दूँगी। और सिंपल सी सब्जी है, कोई मसाला पीस के नहीं डाला है, जस्ट ऐसे ही मैंने प्याज वगैरह भूना करा है, उस हिसाब से मैंने बनाया, क्योंकि वो उन सब में बहुत टाइम लगता है जब आप प्याज टमाटर को पीसोगे बनाओगे। बस अब यहाँ पे जो मेरी कसूरी मेथी है मैं उसको ऐड कर दूँगी और इससे थोड़ा सा फ्लेवर चेंज हो जाता है। तो यहाँ बन गई है मेरी सब्ज़ी और ये थोड़ा सा बॉयल होगा और देन उसके बाद मैं तुरंत है ना लंच बॉक्स में रख देती हूँ, जिससे कि थोड़ा सा ठंडा हो जाए और जब तक बनेंगी रोटियाँ। तो अभी सुबह मेरे पास यही एक काम होता है जो सबसे प्रायोरिटी में रहता है, इम्पॉर्टेंट कह लीजिए, कि लंच बॉक्स पैक करना, बेटे के लिए भी लंच इसी टाइम पे मैं पैक कर देती हूँ, क्योंकि जैसे मेरे हस्बैंड जाते हैं तो तुरंत बाद ही उसी की वैन आ जाती है, तो वो भी चला जाता है। तो अभी तो ऐसे ही चल रहा है, कभी वो जाता है कभी नहीं, तो मौसम इस तरीके से है ना तो मैं कई बारी भेजती हूँ कई बारी नहीं भेजती हूँ, इस तरीके से है। लेकिन टाइमिंग वही है, बिल्कुल सेम है। तो यहाँ देखिए बस मैं आ, सोच रही थी कि रोटी का एकदम से क्लोज़ लूँगी और यहीं बिगड़ गई। जब भी ऐसा कुछ होता है ना कि मुझे वीडियो वगैरह बनानी है तब कुछ ना कुछ बिगड़ ही जाता है। तो बस यहाँ पे मैंने अपनी सब्ज़ी इस तरीके से टिफ़िन में डाल के रख दिया है और रोटी बन चुकी है और ये हो गया है टिफ़िन पैक। तो ये एक जो रहता है ना ये वाली टेंशन कि लंच बॉक्स पैक हो जाता है ना तो वो फिर सब कुछ इजी लगता है कि अब मतलब ऑलमोस्ट सब कुछ हो ही गया है, बाकी तो जो काम पड़े हैं वो धीरे धीरे होते रहेंगे। तो बस यहाँ पे यह है कि आ, मुझे अभी बहुत सारे घर के भी काम करने होते हैं, तो जो डेली के काम हैं उनसे हटकर मैं जैसे हमेशा कहती हूँ कि मैं अलग से कुछ ज़रूर करती हूँ, घर में कुछ चेंजेस करना है, कुछ क्लीनिंग करना है तो वो सब मैं करती हूँ और आप लोगों के साथ वीडियो में शेयर करती हूँ। तो यहाँ पहले मेरा रहेगा कि है ना मैं किचन को अच्छे से क्लीन कर दूँ, बर्तन मैं अभी नहीं करती हूँ, वो बिल्कुल आ, सारा पूरा घर जैसे समेट लूँगी ना तब करूँगी, उससे पहले नहीं करूँगी। पहले तो ये किचन का ही सबसे बड़ा काम रहता है। मैं किचन का ही क्यों बोलती हूँ हर व्लॉग में, क्योंकि किचन से क्या है ना आ, सारा जितनी भी चीज़ें रहती हैं, आटा वगैरह सब्जी ये सब नीचे गिरता है तो उससे भी काफ़ी है ना गंदगी हो जाती है। तो अगर मैं एक बार किचन से निकल गई ना तो फिर मैं इस रूम से उस रूम, उस रूम से इस रूम, बस मेरा यही चलता रहेगा। तो बस देखिए अभी बज गए हैं साढ़े आठ के आसपास हो रहे हैं, यस, और यहाँ मेरा सब कुछ कंप्लीट हो चुका है, सब कुछ डन है। बस अब जो बचेगा वो थोड़ा बहुत मेरे बेटे का है जो लंच बॉक्स में अब पैक करूँगी, पराठा वगैरह सब बन चुका है। तो यहाँ से अब थोड़ी सी क्लीनिंग वगैरह करूँगी क्योंकि अभी टाइम में थोड़ा सा है चेंजेस इसके। तो जितनी भी देर होती है लंच बॉक्स वगैरह सब पैक हो जाता है ना तो इसको थोड़ा सा लास्ट में करती हूँ, क्योंकि इस बीच ना ये कुछ ना कुछ खाएगा तो स्कूल की जो यूनिफॉर्म है वो ख़राब हो जाएगी। तो जब थोड़ा सा टाइम बचता है ना मैं इसको फटाफट से रेडी कर देती हूँ, फिर एक बार जब रूम में ले जाती हूँ तब। तो अभी मेरा एक रूम जैसे ही लिविंग रूम थोड़ा सा क्लीन होता है, टॉयज़ वगैरह बिखरे हुए होते हैं उनको समेट के रखती हूँ और देन उसके बाद अपने दूसरे रूम में चली जाती हूँ। दोनों ही मेरे रूम को मुझे डेली क्लीन करना पड़ता है, चाहे वो रूम बहुत ज़्यादा यूज़ ना हो तो तो भी मेरे बच्चे ना थोड़ा सा उसमें उथल पुथल कर ही देते हैं। उसमें ज़्यादातर ना सामने के रूम में मेरे कपड़े पड़े रहते हैं, क्योंकि कपड़े फ़ोल्ड करती हूँ या फिर जैसे भी रहता है बच्चों के कपड़े रहते हैं जो भी ये रात में चेंज करते हैं ना तो वो भी ऐसे ही डाल देते हैं, तो वो रूम ना बहुत ज़्यादा मैसी रहता है। तो घर में जितने रूम रहेंगे ना औरतों के लिए उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, क्योंकि फिर हर रूम को क्लीन करना। तो ये देखो मेरे बच्चे, जैसी मेरी बेटी स्कूल से आई है ना और मेरे बेटे ने दोनों ने अभी से होली खेलना शुरू कर दिया और यहाँ मेरा ना काम आए दिन बढ़ता है। मतलब ये सिर्फ कलर बालकनी तक नहीं है, ये पूरे रूम में फैला हुआ था।
पूरे ड्रॉप पड़े हुए थे कलर्स के। तो मैं ना इसको देखो क्लीन कर रही हूँ, बट ये अभी छूटेगा नहीं, तो ये गुलाल वाला कलर है, वैसे वाला कलर नहीं है। तो बस अब यहाँ पे मेरा लॉन्ड्री का काम है। अभी मैंने जो भी जितनी भी मेरे बेडशीट वगैरह है ना सब कुछ चेंज वगैरह करूँगी तो वो करती हूँ। अभी क्या चल रहा है मेरा जो बच्चों का रूम है ना, तो ये टॉय रखने के लिए था, तो मैं इसको क्लीन कर रही हूँ। मैंने पूरा विंडो क्लीन करना है पूरा, मतलब मैंने सारे कर्टेन उतार दिए, कर्टेन मैं चेंज करूँगी, उधर दूसरे कर्टेन लगाऊँगी और मैंने कर दिए है, आई मीन दूसरे रूम में मैंने पहले वाले ही कर्टेन लगा दिए। और इसमें ना इतनी ज़्यादा धूल थी, जब कोई घर का एक पार्ट गंदा होता है ना उस वक्त मुझे बहुत ज़्यादा इरिटेशन शुरू हो जाती है जब तक वो क्लीन ना कर दूँ मैं। हालांकि विंडो का मेरा डेली का रहता है, बट कुछ टाइम से है ना, जैसे वो दिमाग में था कि मुझे यहाँ का पूरा चेंज करना है, पर्दा वगैरह सब हटाना है, तो इस चक्कर में बहुत ज़्यादा धूल इधर इकट्ठी हो गई थी। तो बस अब मैं पूरा विंडो क्लीन कर दूँगी और मतलब हफ्ते में पंद्रह दिन में मैं एक ही बार करती हूँ अगर टाइम लगता है तो। तो ये देखिए पर्दे वगैरह सब यहाँ पड़े हुए हैं और फिर से है ना धूल हो गई थी, तो मैं यहाँ पे पहले इसकी सफाई करूँगी। ये पूरा एरिया मतलब सब जगह सारा काम हो चुका है, बस विंडो की वजह से फिर से मेरा काम फैल गया था। सारे सॉफ्ट टॉयज़ मैंने निकाल के बाहर रखे हुए हैं, अब मैं इनको वॉश करूँगी क्योंकि धूप बहुत अच्छी आ रही है। पूरा विंटर ये बिल्कुल क्लीन नहीं हुए हैं क्योंकि वो पूरा उसके अंदर बैग के अंदर थे ना, तो कभी निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ी, लेकिन धूल मिट्टी पूरी जा रही थी, तो मैंने इनको निकाला, वॉश किया। और अभी देखो मुझे शाम हो चुकी है, रात हो चुकी है, तो अब मैं इनमें पर्दे लगा रही हूँ। और इधर दो पर्दे लगाने पड़ते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा धूप आती है और इस कमरे में एसी भी नहीं है, तो बाहर का भले ही बालकनी बंद है लेकिन बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, तो मैं इधर भी है ना दो पर्दे लगाती हूँ। और ये मैंने है ना छल्ले लगा दिए हैं, ये मेरे कर्टन बहुत ज़्यादा पुराने हैं, तो इसमें कुछ इस तरीके से मैंने लगाए हैं नाप करके कि पूरा कंप्लीट हो जाए। तो ये पर्दे मेरे को लगाने में थोड़ा सा टाइम लगा सच बोलूँ तो, क्योंकि इसकी जो रॉड थी मैं खिसका रही थी तो वो दूसरी साइड से खिसक के नीचे आ गई, तो देन उतर के फिर से मुझे वही काम करना पड़ा। और अभी हस्बैंड थे नहीं तो ये काम मुझे ही करना था, क्योंकि फिर सुबह फिर से वो पूरा टाइम तो वैसे भी धूप में रहा था। तो यहाँ कर्टेन लग चुके हैं, अब ये बैक साइड के हैं, मतलब बैक में रहेंगे और काफ़ी अच्छे हैं। और अब मैं इसके सामने वाले भी पर्दे लगा दूँगी। तो इस रूम के हिसाब से वो मुझे ठीक लग रहे थे, मेरे अपने रूम में है ना ये बिल्कुल अच्छे ही नहीं लग रहे थे पर्दे। तो पर्दे वगैरह जितना भी रहता है ना वन बाय वन आप क्लीन करेंगे ना तो हर घर के पर्दे क्लीन रहते हैं। काफ़ी सारे लोग का ऐसा रहता है कि वो एक साथ में सारे घर के पर्दे उतार लेते हैं और फिर उसको वॉश करते हैं। मैं कभी इस तरीके से नहीं करती, हमेशा से मेरा रहा है कि मैं वन बाय वन कि कभी किसी रूम का लूँगी, कभी किसी रूम का, बट एक साथ सारे रूम के पर्दे नहीं उतार सकती हूँ मैं। तो ये इस रूम में बहुत अच्छे लग रहे थे और ये बैग मैंने कुछ इस तरीके से ना यहाँ पर शिफ्ट कर दिया।
तो इसी के साथ अपने ब्लॉग का भी यहीं पे एंड करती हूँ। ब्लॉग पसंद आए तो इसे लाइक करना और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thanks for watching.